हेलो गाइज, आप लोगों का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल toppers hint पर। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि UP स्कॉलर्शिप जो है आना शुरू हो चुकी है और अब जो दूसरा काम है वो टैबलेट योजना पर जो है तेज़ी से काम शुरू हो चुका है, क्योंकि आप सभी लोगों को पता है कि आचार संहिता जो है जल्द ही लागू होने वाली है उत्तर प्रदेश में और उसके पहले जो योगी सरकार है वो यही चाहती है कि सभी छात्रों को स्कॉलरशिप समय से मिल जाए और साथ ही साथ जो टैबलेट योजना का जो लाभ है वो तकरीबन सारे छात्रों को मिल जाए। इसी को लेकर के UP स्कॉलर्शिप वालों के लिए भी खुशखबरी है। साथ ही साथ अगर हम बात करें तो free tablet yojana को लेकर के आज की बहुत बड़ी अपडेट है, तो उन सभी अपडेट को हम लोग देखेंगे। जैसा कि आप सभी लोगों को पता ही होगा कि कोई भी अपडेट आती है तो इस चैनल के माध्यम से आप सभी लोगों को बिल्कुल सही तरीके से अपडेट किया जाता है। तो आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और आप अपने कॉलेज वाले जो भी ग्रुप वगैरह बने हैं या अपने दोस्तों को भी जरूर शेयर कर दें, ताकि वो लोग अफवाहों भरी दुनिया में जो है एकदम सही अपडेट पा सकें। नहीं तो सारी जगहों पर अफवाह फैलाई जा रही है या गलत सारे अपडेट जो दिए जा रहे हैं, तो उन चीज़ों से अगर आपको बचना है तो आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं आज की अपडेट को। चलेगा तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि चक्षु पब्लिकेशन जो है सुपर टेट 2022 के लिए अपनी जो है बेस्ट स्टडी गाइड बुक जो है वो लेकर आई है, जिसमें आपको 5000 से ज़्यादा बहुविकल्पीय प्रश्न, साथ ही साथ में आपको समसामयिकी चार महीने की और भी बहुत सारी चीज़ें इसमें आपको मिल जाएंगी जो कि सिलेबस के अकॉर्डिंग है। अगर आप यहाँ पर देखिए तो किस अध्याय से कितने क्वेश्चन आए हैं, हर ईयर में कितने कितने क्वेश्चन आए हैं, बेहतरीन ढंग से इसको डिजाइन किया गया है। साथ ही साथ इसमें जो है लैंग्वेज भी बहुत अच्छे तरीके से लिखी गई है। चार महीने की करंट अफेयर यानी ये कंप्लीट स्टडी गाइड है जो आपको ऑनलाइन भी मिल जाएगी, जिसके लिए मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दिया, आप वहां से भी ले सकते हो। मार्केट में भी आपको कई जो भी दुकान है जहां पे बुक स्टोर शॉप है, आप वहीं वहां पर भी जाकर आप इसको ले सकते हो। तो बेहतरीन ढंग से इसमें डिजाइन किया गया, चाहे वो रीजनिंग हो या कोई भी और सब्जेक्ट हो, आप यहाँ पर बेहतरीन ढंग से आप देख सकते हो। प्रैक्टिस पेपर भी आपको इसमें मिल जाते हैं, तो आप लोग इसको देखकर ये पता लगा सकते हो किस हिसाब से पेपर जो है एग्जाम में आता है। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर आप ले लीजिए। और इस साथ साथ मैं आपको बता दूं इनकी जो है एक प्रैक्टिस सेट भी आती है, तो अगर आप चाहो तो प्रैक्टिस सेट को भी आप परचेज कर सकते हो। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊंगा free tablet yojana को लेकर के आज ही का न्यूज़पेपर ये है, जिसमें लखनऊ वाले संस्करण में आज तीन तारीख का ये न्यूज़पेपर है और इसमें लिखा है कि टैबलेट व स्मार्टफोन वितरण के पुख्ता इंतजाम करें डीएम। मुख्य सचिव राजेंद्र कुमार तिवारी ने प्रदेश में अड़सठ लाख विद्यार्थियों और प्रशिक्षणार्थियों को टैबलेट व स्मार्टफोन वितरण के पुख्ता इंतजाम करने के निर्देश दिए हैं। मुख्य सचिव ने बृहस्पतिवार को लोक भवन में हुई बैठक में टेंडर और वितरण प्रक्रिया की समीक्षा की। बृहस्पतिवार यानी कल की बात करें, कल वहां पर बैठक वगैरह हुई। उन्होंने वर्चुअल रूप से जुड़े सभी डीएम को पहले से ही वितरण की पूरी तैयारी करने को कहा है। यह पूरी कार्यवाही डिजी शक्ति पोर्टल के जरिए ही होगी। तिवारी ने कहा कि टैबलेट व स्मार्टफोन की जो मैपिंग है संबंधित विश्वविद्यालय, शिक्षण संस्थान अथवा कॉलेज के नोडल अधिकारी के जरिए मोबाइल ऐप से होगी। डिजी डिजी शक्ति पोर्टल पर सभी पचहत्तर जिलों के नोडल अधिकारियों के यूजर आईडी एवं पासवर्ड सृजित किए गए हैं। औद्योगिक विकास विभाग के अपर मुख्य सचिव अरविंद कुमार ने बताया कि 30 नवंबर तक पोर्टल पर छब्बीस लाख सड़सठ हजार सात सौ पच्चीस विद्यार्थियों का डाटा अपलोड हो चुका है। जेम पोर्टल से खरीद प्रक्रिया भी चल रही है। बैठक में अवस्थापना एवं औद्योगिक विकास आयुक्त संजीव मित्तल व अन्य अधिकारी जो हैं मौजूद थे। ये तो हो गई इसकी अपडेट, और भी बहुत सारी अपडेट है। अभी एक नोटिस भी है जिसको मैं आपको आगे दिखाऊंगा, लेकिन उसके पहले हम scholarship पर अपडेट देख लेते हैं। ये अपडेट मैंने आपको मॉर्निंग में दिया था, तो इस पर हम ज़्यादा बात नहीं करेंगे। इसमें जो मेन मेन बात है उसमें यही लिखा है, मैंने मॉर्निंग अपडेट में दिया था। इसमें बारह पॉइंट एक सात लाख लोगों को कल जो है scholarship मिली है। बहुत से छात्रों को कल scholarship मिली है, हमारे बहुत से व्यूअर्स को जो है scholarship मिली है। आप यहां पर देख सकते हो, एक जय सिंह है जिनको चौंतीस हजार सात सौ सत्तर रुपए जो scholarship आई है, इन्होंने कमेंट किया था। सबसे पहले तो इन जितने लोगों को मिल गई है उन सभी को बधाई, सभी को कांग्रेचुलेसन, सभी लोगों को scholarship मिल गई। वहीं पर कविता देव हैं, इनको जो है यहाँ पर इनको भी मिल गई है scholarship, कल ही आ गई है। वहीं पर और भी छात्रों को मैं बता दूं जिन्होंने कमेंट किया है, पुष्पराज शुक्ला जी हैं, और इनको भी जो है मिल गई है चौंतीस हज़ार सात सौ। और मेरा ये चार, हाँ इनका जो है जो है ग्रेजुएशन में बता रहे हैं मेरा पचास परसेंट था, तो इनको मिल चुकी है। वहीं पर साथ साथ हम बात करें और भी बहुत सारे लोगों ने जो कमेंट किया है, जैसे पंकज सिंह की पैंतीस हज़ार रुपये कल जो है आ चुकी है। वैसे ही अगर हम प्रीति सिंह की बात करते हैं, इनकी भी पैंतीस हज़ार रुपये जो है कल आ चुकी है, ठीक है। इन सभी लोगों की जो है scholarship कल देखने को मिल गई है, ठीक है। तो बहुत से छात्रों को scholarship मिली है। ऐसे लगभग हजारों छात्र हैं जो मेरे व्यूवर्स हैं और हम सभी लोग जो हैं साथ में ही फॉर्म वगैरह भरे और सभी का कुछ लोगों की पहले आई है, कुछ लोगों की बाद में आएगी, जिन लोगों की अभी नहीं आई है, ठीक है। कुछ लोगों की अगर फॉर्म में करेक्शन होगा तो पहले करेक्शन डेट आएगी, करेक्शन होगा उसके बाद आएगी। तो ये चीज़ें आप यहाँ पर देख सकते हो। वहीं पर हम बात करते हैं एक अगली अपडेट, एक नोटिस है जो राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी की नोटिस है। एक दिसंबर को ये नोटिस जो है जारी की गई थी और आज जो है इसमें तीन दिसंबर तक, यानी आज लास्ट डेट है नोडल अधिकारियों के द्वारा। क्या डेट है देखते हैं। आप अवगत हैं कि भविष्य में उत्तर प्रदेश शासन द्वारा सत्र 2021-22 में अध्ययनरत युवाओं के तकनीकी सशक्तिकरण हेतु टैबलेट एवं स्मार्टफोन प्रदान किया जाना है। उक्त के क्रम में विश्वविद्यालय से संबंधित महाविद्यालयों में नोडल अधिकारी नामित किए जा चुके हैं। अतः समस्त नोडल अधिकारियों से अनुरोध है कि दिनांक 3 दिसंबर 2021 यानी आज अंतिम तिथि है तक अपने महाविद्यालय से संबंधित अर्ह छात्रों का विवरण ऑनलाइन सत्यापन सुनिश्चित करने का कष्ट करें। निर्धारित समय अवधि में यदि किसी महाविद्यालय संस्था द्वारा छात्रों के विवरण का सत्यापन नहीं किया जाता है तो उक्त दशा में समस्त जिम्मेदारी संस्था की होगी। यानी आज लास्ट डेट है। तो जैसा कि आपको पता है जिस हिसाब से काम चल रहा है, डिजी शक्ति के माध्यम से जेम पोर्टल जिस हिसाब से काम चल रहा है, कल भी इसके लिए बैठक हुई सभी अधिकारियों के द्वारा। तो ये लग रहा है कि बहुत ही जल्द आप सभी को जो है लैपटॉप या सॉरी लैपटॉप नहीं टैबलेट या स्मार्टफोन में से जो कुछ भी मिलना होगा बहुत ही समय से मिल जाएगा। चुनाव है इसलिए सभी लोग जो है बहुत तेजी से काम कर रहे हैं, तो सभी लोग जो भी पात्र होंगे उनको मिल जाएगा। बाकी जो भी इंफॉर्मेशन होगी चैनल के माध्यम से आप सभी लोगों को बताया जाएगा। scholarship के लिए छात्र परेशान ना हो, जिनको नहीं मिला है वो अभी अभी तो चरण वाइज मिलेंगे, अभी कई सारे चरण में scholarship मिलेगी, ठीक है, आपको घबराना नहीं है, ठीक है। बाकी अगर आपको सारी अपडेट अच्छी लगी हो तो यार एक लाइक बनता है, अगर आपको लगता है कि हाँ मैंने इन्फॉर्मेशन सही दिया है, आपको अच्छा लगा है तो एक लाइक बनता है, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब तो करना मस्ट है, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं अगली वीडियो में किसी खास अपडेट के साथ। जय हिंद, जय भारत।